Fibonacci series अगर ये बनानी हो तो उसका सबसे पहले समझजीए कि Fibonacci series होती क्या है Fibonacci series अपने आ बनती है आपको पहले दो टम चाहिए बस और वो fix होते है इनको change नहीं करना है ये आपको हमेशा starting में ले लेना है ये आपको मिलते हैं तो 0 और 1 ये पहले term होते हैं और फिर 1 IK series का मतलब ये होता है हर जो term आने वाला है वो पहले 2 term का addition होगा यानि कि 0 प्लस 1 ये क्या बनेगा 1 फिर 1 प्लस 1 क्या बनेगा 2 फिर 1 प्लस 2 क्या बनेगा 3 फिर 2 प्लस 3 क्या बनेगा 5 ऐसे यह चलता चला जाएगा तो क्या-क्या चीज दी जाएगी आपको पहले तो कित्रे term तक आपको चलाना है पहला यह चीज दी जाएगी आपको 0 और 1 यह fix है यानि कि अगर आप इसको मालिजे T1 लेते हैं तो यह 0 हो जाएगा T2 आप लेते हैं तो यह 1 हो जाएगा फिर आप sum ले लीजे या कोई भी जिसमें रखना चाहें इस sum में आपको रखना है यह T1 प्लस T2 तो अगर आपने इसको T1 लिया है यह T2 है तो यह sum हो जाएगा अगली बार थोड़ा आगे खिसकाएगे और sum को T2 में डाल दीजे हर बार यह करना है आपको और फाइनली sum इक्वल टू T1 प्लस T2 और sum को प्रिंट करा दीजे तो अगरी बार जब sum प्रिंट होगा तो वही प्रिंट होगा जो आना है हर बार next value आएगी तो प्रोग्राम कुछ इस तरीके से बनेगा फिबोनाकी सीरीज का प्रोग्राम है तो public class फिबोनाकी आप चाहें तो कोई भी नाम दे सकते है public static void main के अंदर आईए आपको यह बताया जाएगा कि कितने number तक आपको फिबोनाकी सीरीज चलानी है अगर आप यह user से enter कराना चाहें तो करा लें नहीं तो n equal to n equal to 10 इस तरीके से initialize कर सकते है जैसे मैंने बताया आपको t1 आप 0 यह हमेशा वही रहेगा t2 equal to 1 यह 0 और 1 इसके fix term होते हैं और इसके बाद आप print कराना चाहें जैसे इस तरीके से कराना चाहें तो आप पहले लिख दीजे कि first n terms तो वो यहाँ पर आ जाएंगे और यह plus कैसे आएगा मैं आपको बताता हूँ 1 से लेकर n तक चलाएंगे यह for का loop चला है i equal to 1 i less than equal to n i plus plus i यहाँ एक से लेकर आपको इस 10 तक चलाना है जहाँ तक आपको फिर बनाके सीरीज चलानी है तो 1 से लेकर 10 तक यहाँ पर चलाएंगे और उसके बाद आप चाहे तो यह plus sign जोड़ने के लिए print.out.print यह plus दे सकते हैं आपर यह plus के वाल यह काम कर रहा है पहले यह term print करेंगे फिर plus अपने आप यहाँ से आजाएगा अब आपके बाद क्या हो रहा है इसके बाद यह होगा कि अब मैं आप बताता हूँ यहाँ पर अभी हमें कुछ लिखा नहीं है अभी मैं बताऊंगा आपको क्या लिखेंगे सबसे पहले देखिए int equal to sum sum ले लिया यहाँ पर अगर आप यहाँ लेना चाहते है तो sum को आपको 0 initialize करना पड़ेगा अब यह sum को 0 initialize कर देंगे तो यह पूरे program के लिए valid हो जाएगा लेकिन हम नहीं चाहते हैं क्योंकि हम इस for के अंदर sum ही print कराना चाहते है तो sum यहाँ पर लेंगे यह जो T1 और T2 जैसे T2 है तो T2 आप T1 हो जाएगा तो T2 आपका T1 हो जाएगा यहाँ पर और आपका sum है वो T2 हो जाएगा नेकि sum को T2 दे देजी और फिर यहाँ पर sum print करा देजी तो यह 10 बार loop चलेगा हर बार यह आगे-आगे खिसकने का मतलब आपने बेसिकली assignment कर रहे है कि यह जो next term जो आ रहे है वो आप assignment कर रहे है और हर बार इस sum को print करा दे रहे है तो इस तरीके से फिबुना की series print हो जाएगी